कि हैं आपको पता है कि इससाइज है आपकी वह 16.1 चल रहे थी और उसका सोलुशन निकार रहे थे कि यह कोशन नमर 6 तक हो गया था आए कोशन हम कर रहे थे हैं तो कोशन देखिए सब्सक्राइब कोशन सब्सक्राइब करेंगी आपके एक क्यूबिकल रूम क्यूबिकल रूम विद इसक्वाइर फ्लोर अफ साइड सिक्स मीटर कंटेंज 180 मीटर क्यूब एए ठीक है फाइंड दी हाइड आव दी रूम ठीक है रूम की हाइड बता नहीं हुआ है तो देखिए एक क्यूबिकल रूम है अब पास ठीक है क्यूबिकल रूम है सब्सक्राइब क्या है साइड साइड रिखो लोंगी ठीक है तो क्यूब आ ले दे हैं आप कि इस ते आपके सामने क्यूब बंढ़िकल रूम कूब करना था रोड़ को क्यूबिकल सब्सक्राइब तो देखिए यहां पर साइज साइड से ना यह लंबाई चोडाई उचाई जितनी भी है आपर सब कैसी है 6 है ठीक है तो इसे साफ से हमारे पास जो यह 6 सेंटिमेटर सभी मीटर साइड वाला जो कीवार रूम है उसमें 180 मीटर क्यूब एर ठीक है एर जो है वह भरी हुई है जब भी आपस क्यूब की बात आती है तो हम जयान देना कि हमेशा आपके पास जो बात हो रही है, वोल्यूम की ठीक है, क्いagdird इसके अंदर हम अगर वैल्ई कुछ रख रहे हैं ठीक है, तो वो वैल्यू आपके पास अगर मेटर कुब है, लो भी युनिट है वोल्यूम की बात हो रही है तो हमें find the height of the room बता ली है से पहले तो हमको पता होना चाहिए कि जो क्यूब है after pass ठीक है जो क्यूब है वो कितना है अब height की अगर हम बात कर रहे है तो समनल height जो हो 6 नहीं है height अलग है ठीक है क्योंकि नहाँ पर कहा है कि square floor एक बात रूम इस स्क्वाइर फ्लोर है ठीक है तो फ्लोर जो है स्क्वाइर लेंग्स जो जाएगी रूम की यानि की L वो जाएगी 6 मूटर और जो ब्रिथ है इसकी of room यानि की B वो जाएगी 6 मूटर नेकर हाइड जो है वो आपके पास नहीं है हाइड जो एच है वो में find करनी है समक्य कह सकते है ठीक है एच कहा है एच ही यहाँ पर तो वोल्यूम आफ तर रूम है वो जे रहा है आपको 180 मीटर क्यूब ठीक है वोल्यूम क्यों होता है एट रिंटो वी इंटो एच बरावर नेटी का होगा एच्ट क्यों जाएगा वन एटी अपाउन एटू भी एटी अपाउन एटी अपाउन यानिकि फैड एड़ नेकि क्या है इसकी हाइट है ठीक है समलब क्या हूँ है है इसकी हाइट है जो गिवें साइट से अलग है ठीक है तो हैंस दी हाइट आफ दी रूम वो दे राखिए हमारे को हमने निकाली है फाइव मीटर राइट को लिकत नहीं इस भी काम हो गया हमारा तो समय आया हो कुशन ज्यादा कुश करना नहीं था वाली बस वोल्म से दे रखा था अब वोल्म को पैचाना था कि यह वोल्म है या नहीं है पर इस जो क्यूब से पिचानी के का है मोलeness की है अब वैलों किस का है क्यूब का है क्यूबर्ट का इससे हो पर के कोना थी कर दिक dat cũng क्यूब्टिकल यहां देखा था क्यूब्टिकल और आपसे फिरमल अगया, क्यूबर का इसे लगया कि हाइट पुछिगल थी। तुलाइच दोते हैं नाइस कुछन की तरफ कुछन में हमारा क्या है एट ठीक है कॉछन में एट क्याता है कि हाव मैनी जब भी आपका सिस्टर के सवाल आये हाव मैनी इसका मलब आपको को नमगा फाइंड ना है ठीक हाव मैनी ब्रिक्श और सहार्म ज्यादा आते हैं एक्साम में उट है घ्वैयर क्या थे थृष्वैयर तू मेकं आपको उतनी ब्रेस्माद मेने की एट छाही है तो मेग ऐर वल लका डायनेशिन क्या है इस डाधनेशन मेंशन 44 मिटर लॉंग 1.5 मिटर जो है उसकी हाइट है और 85 सेंटीमेटर जाहें ब्रॉड अब क्या है यहां पर क्या है जानक नाट जो है वो सेम होनी चाहिए सबकी क्या है दैमेंशन आफ वन ग्रिक आपको कि एक प्रिक्ट की टैमिशन दीज़ेगी एक एले टो बी इंडु एट रहस्का वह दिया जाएगा और वह है आपका 22 कि मंटिप्लाइब 10 मंटिप्लाइब 17 और सब के सब किसमें सैंटीमिटर में अब उपर नीचे क्या है सैंटीमिटर एक मिटिक के लिए और उपर के काम किस चलेगा काम की चलेगा हमें सबी को एक तो हम गृटी फर में दूसी बात इएक काम को करना है कि आप हाउ मैंनी कितने इस तरह सवाल आए तो हाउ मैं बहुत हुआ हैं में कितने यह ब्रिक्स की जुद्ँर्ट होगी। तो इक बड़ा को है इसमें came week do से क्या निगाल परिंगे कितनी इटे लगी.'' एक दिवार लेंद्ध है इसकी वह है 44 मिटर वाल की और जो हाइट है चिक है 44 मैटर कोफारे चेंज संटीमिटर की सब संटीमिटर में है हाल यह दोन नहीं मिटर में तो 44 x 100 इपल टू 4400 cm ठीक है जो हाइट है वो जाएगा पास 85 cm सोरी 1.5 meter असो मुटिप्लाइ कर दो 100 से यह जाएगा पास 150 cm सोरी ना सेक्ट ठीक है पर दिक्कर नहीं और फिर विट्स तो है स्की वो तो है सेंटिम्टर में ठीक है क्यों जाएगा 35 cm सेंटिम्टर ठीक है परिक्कर नहीं हमारे पास वॉल्म आफ दी वॉल्म ठीक है वॉल्म क्या है स्वाम की तो जाएगा पास लेंद्ध स्वालाजन ए परिफ्स प्रच्श्ट प्रच्श्ट अब बहुत्त है क्यों थे अच्छों कि चलता है जिस फ्च्था पास हव बहुन की बात आती ना तो नहीं वॉल्म निकलता है थिक्अं तो बेर इंटु हाइट जो जाएगा 4400 कि मंटिप्लाइग बॉन फिफ्टी मंटिप्लाइग एटीपाइग ठीक है इस लिए करने के बाद पर मुझे सेंटिम्टीम्ट क्यू एक हम इसको मुझे करेंगे नहीं चोकि हमको नीचल टर्म है ना इसमें डिवाइड जाएगा और बढल में एक काटें काम आईगी ट्रीक है की से सरेंगी काम कि हमें supreme सलेंट the length of brick हमार पास है प्रिक हमार कितनी तॉंति कुक्ट ताभि है एड कितनी है ध्य आ chele बी लादा तो 17 सेंटिम्ट्र जो बीज़ों कि वह आपके पास 10 cm तो आप देखिए दान से जो वॉल्म ऑफ ब्रिक है ना वॉल्म ऑफ ब्रिक वह भी हम निकाल लेते हैं करने का इसी तरीका है 22 x 10 x 17 ठीक है ठीक है तो जाएगा वॉल्म ऑफ ब्रिक बजाएगा अब दोनों की यूट भी सेम है और वॉल्म दोनों भी मिल ग है नम्बर ओफ ब्रिक तो नमबर ओफ इक जो वॉल्म ऑफ ब्रिक है ना वॉल्म ऑफ वॉल्म के बराबर हो जाएगा लेकि और ऑन से मुझेला हो तुछ चीक है यानि कि अब ऑफ एस बिक निकालना और तकना क्या सबकिर क centimettober एंदर वॉल्यम उफ वाल में इंड़र करेंगे चैना संब्सक्राइब एक शक्षित को आप आ!" 와서 सरह सेए तला सबस्क्राइब हमारे पास जो है फोर्षन में क्या हो जाएगा उपर तो है 4400 मॉल्टिप्लाइब 85 मॉल्टिप्लाइब 150 और नीची हमारे पास 22 मॉल्टिप्लाइब 10 मॉल्टिप्लाइब 70 चीक है पर दिकर में अब यह जाएगा 22 22 244 कि टूंडड़ गजी सेटीटिट गरों कैंसल हो गया 70 70 75 85 आप बताया था पहले बीजी डी कट जाए ऐसे कोशन मिलेंगे आपको तो नीची वार सारे कट गए उपर वाले रहे घाली तो अपर है 20 मॉल्टिप्लाइब 500 ठीक है 100 मॉल्टिप्लाइब 150 याने की 15 थाउसेंट हो जाएगा तकर मिलाव सर्थ 15,000 ठीक है एस 15,000 ब्रिक्स 15,000 ठीक है 1 एक शर्थ 15 की नंबर ओफ आपने बिक निकाला बस यहां बज्टी करते हैं वह कर जाते हैं कि नंबर ओफ द्हार ने रखना है किसका ऊल्टा नहींगा है आप को देखिए कि बड़े में वाल क्या बड़ी है बड़े में इस घ्यक्तों रिवाइब जाएगा कि आपके आपके वाली में मुल्य क्याओं कि पर सक्राइब कर दो तो उससाओ वॉल्यूम के बरावर यह तो निकान लिए दिवाड कर दूंगा मैं बरावर से वॉल्यूम वॉल्यूम नीचे तो यह चीज आपको देहां पी रखनी है कि आपको करना कैसे है अगी जो कॉस्चंस में क्लिक्रेशन है वह दो इजी आएगी बैल्यू जैसे हम यहां पर दोको इजी कट रही है कि आपको पता हो रही है कि कौन कौन से किसके से टेबल्स अगरा हुआ याद नहीं है तो आप फिर करते रहोगे तो आप मुटिपलाय अलग कर दोगे और फिर उसको डिवाड़ कर दोगे तो बहुत लंबा प्रसेस हो जाएगा ऐसा आपको नहीं करना है अब पास उन सवाला में आपको यहीं काम करना है ऐसा काम बिल्कुल नहीं करना है कि आप मुटिपलाय करने में बैट होगे तो बहुत अफ़ाइब हो जाएगा और फाल्स प्रसेंट अच्छा आपको ब्रेक करना आना चाहिए सीखो कि उपर जिससे कैसे ब्रेक करते ब्रे तो इसलिए 17 को 85 से ब्रेख सरके 5 लिंग दिया ऐसे 22 के टेबल में 44 आता है आगे 22 दे रखा तो डवजी लगा दिए 22 टूजा 44 चीर सुदेट्स कर जा रहा है तो कैसे हमें करना है गाम हम जानने है तो करते हैं फिर आगे नए सेक्चर में आज के लिए इतना ही तैंक्यू पढ़ते रहे हैं आपसे करते रहे हैं कोई को दिकात तो पूछ से रहे हैं तैंक्यू